Welcome to Nayan ultimate. आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं 67 BPSC एग्जाम के लिए साइंस की तैयारी कैसे करना है। साइंस जो है वो 30 नंबरों का आता है। साइंस के लिए कौन सा बुक पढ़े और क्या-क्या रणनीति अपनाना है आप लोगों को, ताकि 30 में से कम से कम 26 नंबर, 27 नंबर, 28 नंबर तक आप लोग लाएं। तो देखो, रही बात 67 BPSC का, तो एग्ज़ाम तो आप लोगों का पोस्टपोन्ड हो गया है। कई दिनों से कई लोग परेशान हैं कि एग्ज़ाम डेट कब होगा, तो एग्ज़ाम डेट को लेके आप लोगों को चिंता नहीं करने की ज़रूरत है। और कुछ लोग जब से एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हो गया है, एक तरह से सो गया है पूरी तरीके से, तो आपको ये मान के चलना है कि आपका एग्ज़ाम मार्च में हो जाएगा। तो आपके पास समय बच रहा है कितना दिन, तीन महीना आप लोग अब मान के चले, तीन महीना मान करके चलना है। आज हम लोग इसकी पूरी रणनीति पे चर्चा करने वाले हैं। साथ में आप लोगों के लिए एक आवश्यक सूचना है, bihar special आप लोग हमारे चैनल की Playlist में देख सकते हो, ढंग से डली हुई है, उसमें आप लोग देखते नहीं हो, इसलिए उस कोर्स को मैं आगे नहीं बढ़ा रहा हूँ। bihar special कंप्लीट हो गया है, एक या दो लेक्चर बची हुई है, उसको आप लोग देखें। साथ में पीडीएफ वगैरह के लिए हमारा Telegram चैनल Nayan Ultimate से जरूर जुड़ जाना। इस नाम से Telegram चैनल है Nayan Ultimate. डायरेक्ट भी आप लोग Telegram पे जाके सर्च करोगे तो भी आपको मिल जाएगा, आप लोग यहाँ से जुड़ना। कल ही मैं ज्योग्राफी का शानदार पीडीएफ डाला हूँ, भारत के भूगोल का, भारत का भौतिक विभाजन कैसे कैसे हुआ, उस, वो आप लोगों को फायदा देगा। अब साइंस पे हम चर्चा करने वाले हैं, तो देखो साइंस की किताब पे भी चर्चा करने वाले हैं कि क्या पढ़े। पहले भी मैं इस टॉपिक पे वीडियो बना चुका हूँ, ऐसा नहीं है कि पहले नहीं बनाया हूँ, और मैं बार-बार इसीलिए वीडियो वगैरह बनाते रहता हूँ ताकि आपका मोटिवेशन बना रहे। हमारे साथ जो भी लोग जुड़े हुए हैं वो लोग मोटिवेट के साथ अपना काम करे, हमेशा आगे बढ़े और सबका सिलेक्शन हो। मैं यही चाहता हूं कि जो भी लोग हमसे जुड़े हुए हैं सब लोग सफलता पाए और ये आने वाला नए साल आप लोगों के लिए अच्छा हो। 2021 जो गया सो चला गया, 22 में आप सब लोग, मैं चाहता हूं कि कम से कम BPSC निकाले सभी लोग जो भी हमसे जुड़े हुए हैं। अब चलो बात करने वाले, देखो तो BPSC का एग्जाम 150 नंबर का होता है, 150 नंबर और 2 घंटों का एग्जाम होता है, सबको पता होगा, फिर भी मैं बता रहा हूं क्योंकि जब आप लोग देखते होंगे कौन बनेगा करोड़पति खेल में, सबको खेल का नियम मालूम होता है, लेकिन फिर भी अमिताभ बच्चन आते हैं तो खेल का नियम बताते हैं। वैसे ही मैं बता रहा हूं कि 150 नंबर का एग्जाम होगा और 2 घंटों का होगा। उसमें देखो अब 150 में से 30 नंबर आपका साइंस से रहेगा, तीस नंबर साइंस से आएगा, आप देख लो आप लोग। तीस से पैंतीस नंबर आता है इतिहास से, ठीक है, हिस्ट्री से। बीस नंबर आता है बिहार विशेष से, जिसका वीडियो डाला हुआ है Playlist में, आप लोग देख सकते हो, बिहार विशेष से आता है। करंट अफेयर पैंतीस नंबर लगभग लगभग रहता है। लेकिन साइंस का भी आप लोग योगदान देखो। अब देखो साइंस में पहले देखते हैं क्वेश्चन किस हिसाब से आया था, फिर हम बात करेंगे कि साइंस में कौन सा इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ना है। इंपॉर्टेंट टॉपिक भी आप लोगों को बताने वाला हूँ कि वही वही टॉपिक पे ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। तो देखो साठ से बासठवीं में पच्चीस प्रश्न आया था साइंस से। साठ से बासठवीं का जो एग्जाम हुआ था BPSC के, उसमें पच्चीस क्वेश्चन साइंस से था। तिरसठवीं BPSC में बीस क्वेश्चन जो था वो साइंस से पूछा गया था। चौंसठवीं में भी बीस क्वेश्चन था, चौंसठवीं में भी बीस प्रश्न था। लेकिन पैंसठवीं से आप लोग देख लो, पैंसठवीं में तीस प्रश्न आया, छियासठवीं में तीस प्रश्न आया। तो आप लोग देख रहे हैं साइंस से पहले बीस आता था, अब तीस आने लगा है। तो साइंस की कितनी अहमियत है BPSC की परीक्षा में, साइंस के बिना तो कुछ नहीं हो सकता। तो साइंस को आप लोगों को इग्नोर करना ही नहीं है। और साइंस देखो सामान्य विज्ञान आता है, ऐसा नहीं है कि नीट का, आईआईटी, जेई का विज्ञान आता है जिसे सॉल्व करना असंभव है, आसानी से हल किया जा सकता है। अगर थोड़ी सी भी सामान्य जानकारी आपको हो तो आप लोग बना लोगे। यदि आप क्वेश्चन की बात किया जाए तो किस हिसाब से बेसिक क्वेश्चन पूछा जाता है, आप लोग देख सकते हो। PHYSICS में देखो किस तरह से क्वेश्चन पूछा गया था, देखो आप लोग ध्यान से देखो। आवृत्ति वगैरह का इकाई पूछ रहा है, पूछ रहा है कि जब एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रकाश जाता है तो क्या नहीं बदलता है, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है। सामान्य विज्ञान, सामान्य विज्ञान में देखो आपको भौतिकी, भौतिकी होगा, रसायन और जीव विज्ञान ये पढ़ना है। तो देखो सबसे पहले हम भौतिकी के कुछ इंपॉर्टेंट चैप्टर के बारे में बात करने वाले हैं। और देखो भौतिकी का हमारा Playlist बना हुआ है, आप लोगों को कहीं जाने की जरूरत नहीं है। मैं बार बार कहता हूँ, मैं बहुत कुछ लेकर के आता हूँ। आप लोग क्या है कि चैनल हमारा देखते ही नहीं हो। अगर मैं यही कोर्स चला दूँ, दो हज़ार, चार हज़ार या दस हज़ार कर दूँ तो सब लोग आएंगे। लेकिन फ्री में क्या होता है, लोगों को मिलता है तो लगता है कि बेवकूफ़ आदमी है, ऐसे ही बोल रहा है। अरे एक एक कंटेंट पे ढंग ढंग से काम किया गया है। आप लोग तो देखते होंगे कि जैसे भी लोगों का सिलेक्शन होता है, मैं सब आदमी का इंटरव्यू दिखाता हूं ताकि आपका मनोबल बढ़े। और हर आदमी से मैं मिल के, और बहुत से लोग हमारे टीम में ऐसे लोग काम कर रहे हैं जो BPSC में सिलेक्टेड है, सिलेक्टेड लोग सबकी हमारी टीम है। ऐसी ऐसा बात नहीं है कि आके ऐसे ही बक के चला जाता हूँ। यूट्यूब पे आपको हज़ारों चैनल मिल जाएंगे, हज़ारों पढ़ाने वाला, लेकिन कंटेंट देखो ना आप, कोई भी आदमी इतना इंटरव्यू दिखाता है किसी का, एक एक कंटेंट देखो, हमारा बिहार विशेष वाली Playlist देखो, तब आपको पता चलेगा अहमियत क्या है। और प्रीवियस ईयर में आप जाके देखो, मैं बार बार आता हूं ताकि आप लोग इस जो हमारा मुहिम है बिल्कुल फ्री चलाने का, उससे जुड़े। इसीलिए मैं डेली डेली ये और ये सब चीज़ें ज़्यादा आप लोग देखते हो, जैसे भी कोई सिलेबस बता दिया, कुछ बता दिया तो ज़्यादा लोग। लेकिन दो दिन पहले मैंने परमाणु संरचना इतना ढंग से पढ़ाया, एक एक चीज़ का एक्सप्लेन करके। कोई भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आप जाओगे, सिर्फ BPSC ही नहीं, यूपी यूपी पीसीएस, एमपी पीसीएस, कोई भी पीसीएस उठा लो, रेलवे उठा लो, आपका क्वेश्चन नहीं छूटेगा। एक बार आप हमारा लेक्चर देखो, मैंने जो बिहार विशेष आप लोगों को पूरा लेक्चर पढ़ाया हूँ, आप लोग एक बार देखो और फिर प्रीवियस ईयर में देखो क्वेश्चन छूट रहा है कहीं से। पूरा कई लोगों ने कमेंट किया कि सर मुझे अच्छा लगा, लेकिन सब लोग तो आप लोग नहीं देख रहे हो, बहुत से लोग। तो ऐसा नहीं है कि मैं आके सीधा ही फेंकने लगता हूँ। हमारी टीम में बहुत अच्छी अच्छी लोग जुड़े हुए, आप लोग कई लोगों ने, कई लोग जानते भी हैं। चलो अब सीधा चलते हैं, पॉइंट पे चलते हैं। देखो PHYSICS में बात करने वाले हैं तो मात्रक और विमा मैं आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ, Playlist में डली हुई है, वहाँ से आप लोग लेक्चर देखो। और साथ में प्रैक्टिस कहाँ से करना है, आज बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास ये होने हो रही है अभी वाली। आप लोग क्वेश्चन की प्रैक्टिस कहाँ से करोगे, मैं ऐसा बता दूंगा कि एक भी क्वेश्चन इससे बाहर जाने वाला नहीं है, ऐसा बुक बताने वाला हूँ। इसके बाद ध्वनि और तरंग यानी कि साउंड वेव से क्वेश्चन आना तय है। पिछला बार भी पूछा था कि वायु तरंग कौन सा तरंग है, पिछला बार BPSC में पूछा था कि वायु तरंग किसका उदाहरण है। इसके बाद लाइट चैप्टर, प्रकाश से भी क्वेश्चन आना तय रहता है लगभग लगभग। पिछला बार इससे भी पूछा गया था कि जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो क्या नहीं बदलता है। विद्युत धारा से भी क्वेश्चन पूछा था, ए मीटर पूछा गया था। उष्मा से क्वेश्चन रहता ही है, एक तो पूछेगा 40 डिग्री सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में बदलो, तो सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में जब भी बदलने वाला ये पूछे तो आप लोग एक फॉर्मूला आज याद रख ही लो, मैं यही बता देता हूँ, याद रखना C by five equal to F minus बत्तीस बाई नाइन आप लोग लगा देना है। अब इस फॉर्मूले से जब भी पूछेगा सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में, मान लो पूछ देगा 40 डिग्री सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में बदलो, देखो क्वेश्चन पूछेगा 40 डिग्री सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में बदले, अब पूछता है BPSC में तो क्या करोगे, ये फॉर्मूला या आज रट ही लो इसको, C by five equal to F minus बत्तीस बाई नाइन। सी का मान कितना है 40 डिग्री सी, तो यहाँ पर रखेंगे चालीस बटे पाँच इक्वल टू एफ माइनस बत्तीस बाई नाइन।
मैं तो एक एक प्रीवियस ईयर करा दूंगा, लेकिन आप लोग देखते ही नहीं हो। अब कितना होगा, ये आठ से कट जाएगा, पाँच अट्ठे चालीस, आठ is equal to F minus बत्तीस बाई नाइन। जब ये इधर जाएगा तो गुना होगा, तो आठ गुना नौ is equal to F minus बत्तीस, कितना हो गया बहत्तर is equal to F minus बत्तीस। तो एफ is equal to कितना हो गया बहत्तर प्लस बत्तीस, तो दो दो चार और सात तीन दस, एक सौ चार डिग्री फ़ारेनहाइट। तो जब भी ऐसा पूछे तो C by five equal to F minus बत्तीस बाई नाइन आप लोगों को लगा लेना है। चलो खैर मैं दूसरा चीज़ बता रहा था, थोड़ा सा पढ़ा भी दिया, ये आप लोग लिख लेना। बुक पे भी चर्चा करने वाले हैं, जाना नहीं है कहीं, अंत तक देखना है। इसके बाद गति यानी कि न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन, ये सबसे भी क्वेश्चन रहता है। तो भौतिकी लगभग लगभग पूरा मैं पढ़ा दिया हूँ, बस लाइट चैप्टर और विद्युत धारा और उष्मा बच रहा है, बाकी ये सब इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं मात्रक बीमा पढ़ा दिया हूँ, उपकरण का नाम जो पूछता है वो भी पढ़ा दिया हूँ, साउंड वेव पढ़ा दिया हूँ। आप लोग Playlist में जाके फिजिक्स वाली क्लास देखें। अब चलते हैं हम केमिस्ट्री की तरफ कि केमिस्ट्री में क्या क्या पूछा जाता है, बेहद ही महत्वपूर्ण बात है। और आपको तीस में से अपना टारगेट सत्ताईस अट्ठाईस नंबर लेके चलना है। अब देखो केमिस्ट्री में परमाणु संरचना, जिसका क्लास मैं उसी दिन लिया हूँ, Playlist बना हुआ है, आप लोग जाके देखना और Telegram से भी जुड़े। अब अगला टॉपिक मैं पढ़ाऊंगा खुद ही रेडियो एक्टिविटी, ठीक है। इसके बाद अम्ल क्षार लवण पढ़ा दूंगा, कार्बन धातु अधातु, कार्बन के मतलब जितने भी अपरूप वगैरह है सब पढ़ाऊंगा। तो केमिस्ट्री का टॉपिक हो गया। अब रही बात Biology की, तो Biology जितना भी लूसेंट और क्राउन में है सब आप लोगों को पढ़ जाना है। और मैं वीडियो डाला हूँ कुछ इंपॉर्टेंट, देखो ये दोनों किताब तो होगा ही आप लोगों के पास, ये दोनों में से किसी से भी आप लोग इसका Biology पढ़ लेना। साथ में जिसको चित्र वित्र में दिक्कत है, चित्रात्मक वाला चाहो तो ले सकते हो, शानदार है। लेकिन एक अब इसके बाद एक ऐसा बुक बताने जा रहा हूँ जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा। ये देखो, ये है घटना चक्र। इसमें क्या है, जो भी टॉपिक आप पढ़ोगे इसको चैप्टर वाइज जितने भी राज्यों की पीसीएस एग्जाम हुए हैं सबका इसमें दिया हुआ है क्वेश्चन। तो इससे आप लोग प्रैक्टिस करो। जब तक क्या होता है क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं कर लोगे, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन, क्योंकि कुछ क्वेश्चन सेम रिपीट होते हैं, तो रिपीट क्वेश्चन आपको दिक्कत नहीं होगा। इसीलिए आप लोग घटना चक्र वाली इससे आप लोग जरूर क्वेश्चन लगाना। बेहद ही शानदार किताब है ये साइंस की, बहुत बढ़िया किताब है ये, क्योंकि प्रैक्टिस करने के लिए इससे बेस्ट कुछ नहीं है bpsc के लिए। कंसेप्ट देखो तो कंसेप्ट आप लोग क्राउन या लूसेंट से पढ़ लो और एक्सरसाइज आप लोग इससे प्रैक्टिस करें, जो मैंने बताया था बुक, कई लोगों को मालूम भी होगा।
बाकी उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि BPSC एग्जाम यदि आपको निकालना है फाइनल तो साइंस को कभी भी ना भूले। साइंस में एक एक चीज़ ढंग से पढ़ो। साइंस में मतलब डेली दिन में प्रतिदिन एक में होगा तो एक तारीख से आप लोगों के लिए एक टाइम टेबल लेके मैं बनाऊंगा आप लोगों के लिए कि कौन सा टाइम टेबल कैसे कैसे फॉलो करना है। नब्बे दिन का आप लोग टारगेट बनाओ, मार्च इकतीस मार्च तक आप लोग जो है अपना टारगेट बना के चलो। इससे पहले मुझे नहीं लग रहा है कि एग्जाम होने की संभावना है। वैसे भी जो हमारे साथ जुड़े हुए थे उसका तैयारी मैं करा चुका हूँ ढंग से, और जो लोग नए लोग जुड़ रहे हैं तो मैं फिर से तैयारी पुनः कराऊंगा। चैनल को आप लोग सब्सक्राइब वगैरह कर ले और बेल आइकन दबा दबा दे ताकि कोई भी चीज़ मैं लाता हूँ तो आपको पता चल सके। तो देखो इकतीस मार्च तक एक टाइम टेबल मैं बनाने वाला हूँ, टाइम टेबल बेहद ही शानदार बनाने वाला हूँ, जो कि एक तारीख को आप लोगों के लिए लाई जाएगी। एक तारीख के दिन से आपको क्या करना है क्या नहीं करना है पूरा इस पे आएगी। बाकी आप लोग अपना तैयारी जारी रखें। हिस्ट्री, साइंस, bihar special, इन सब टॉपिकों पर अभी विशेष रूप से ध्यान देने की जरूरत है, ढंग से पढ़े। बाकी धन्यवाद।